Hello everyone, welcome back to our YouTube channel The Exam Cracker. NCERT Class 6 History का सेकंड चैप्टर आरंभिक मानव की खोज में हम इस वीडियो में देखेंगे। कल हमने इसके चैप्टर वन को देखा, तो आज की इस वीडियो में भी हम जो हमारे एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है सिर्फ उसे देखेंगे और जो इम्पोर्टेंट नहीं है उसे स्किप करते चलेंगे। शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। तो यहाँ पे बात की जा रही है आरंभिक मानव, आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे। तो आरंभिक मानव जो थे उनके घूमने का, इधर उधर घूमने का क्या कारण था, तो कल हमने देखा और यहाँ पे भी बात की जा रही है कि वो आखेटक थे, यानी कि शिकारी थे और खाद्य संग्राहक के नाम से उनको जाना जाता था। तो जो आखेटक और खाद्य संग्राहक थे तो वो जानवरों के शिकार यानी कि आखेट करने के लिए भी घूमते थे और फिर चिड़ियों को पकड़ने के लिए फल फूल दाने पेड़ पौधे पत्तियां इकट्ठा करने के लिए, अंडों को इकट्ठा करने के लिए वो घूमते थे। लेकिन ये सब करना भी उनके लिए काफ़ी मुश्किल था और ये मुश्किल इसलिए था क्योंकि उनको ये देखना पड़ता था कि पेड़ पौधे में खाने और खाना जुटाने के वक्त उनको ये देखना पड़ता था कि इन पेड़ पौधों में से क्या खाने लायक है और क्या खाने लायक नहीं है, क्योंकि कई तरह के जो पौधे थे वो विषैले होते थे, ठीक है। और साथ ही फलों के पकने के समय की भी उनके पास जानकारी होती थी कि कौन से फल कब पकेंगे और उस आधार पे वो स्थान चेंज करते थे, क्योंकि समर में जैसे मैंगो होता है तो वो समर में होता है, उसका एक टाइम है, और अदर फ्रूट या फिर फल जो होते हैं वो सारे उनका भी एक अलग टाइम होता है। तो उनको इन सब बातों की जानकारी थी और उनको ये भी पता था कि कौन से पौधे विषैले हैं जिनको हम नहीं खा सकते और कौन से पौधे ऐसे हैं जिनको वो खा सकते थे। आगे देखेंगे, आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहने के पीछे कम से कम चार कारण हो सकते हैं। तो वो जो आखेटक खाद्य संग्राहक थे उनके वो जो घूमते रहते थे उनके पीछे क्या रीजन था वो देखेंगे। पहला कारण यह था कि वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधे, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे और इसलिए उन्हें भोजन की तलाश में दूसरी जगह जाना पड़ता था। फिर सेकंड रीजन ये था कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरन और मवेशी अपनी चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे और वो इन जानवरों को शिकार करने वाले लोग जो थे वो भी इनके पीछे पीछे जाया करते थे। तीसरा कारण था कि पेड़ पौधे और फल फूल अलग-अलग मौसमों में आते हैं, जैसा अभी हम लोगों ने बात की, और इसलिए उसकी तलाश में वो उपयुक्त मौसम के अकॉर्डिंग जाया करते थे। और चौथा सबसे बड़ा कारण ये था कि पानी के बिना किसी भी प्राणी या फिर पेड़ पौधे का जीवन मुश्किल हो जाता है और जीवित रहना उनके लिए संभव नहीं हो, हो पाता है, तो पानी की खोज में भी वो इधर-उधर भटकते थे। फिर आगे देखेंगे, आरंभिक मानव के बारे में जानकारी हमें कैसे मिलती है। तो पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिसका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्राहक किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए हो और इनमें से पत्थरों के औजार आज भी बचे हो और उसके आधार पर लोगों ने पता लगाया कि वो कितने पुरानी है और आरंभिक मानव कब रहा करते थे। फिर लिखा है कि यहाँ पत्थरों के कुछ औजार और उनके उपयोग बताए गए हैं। ऐसे कामों का एक सूची बनाओ और इस तरह के औजार जो काम आते थे इनमें से कौन-कौन से काम सामान्य पत्थरों से किए जा सकते हैं, कारण सहित उत्तर दो। तो यहाँ पे इनमें से जो कुछ औजार थे उनका उपयोग फल फूल को काटने, हड्डियाँ और मांस को काटने तथा पेड़ों की छाल तथा जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था। कुछ के साथ हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठा लगाकर भाले की बाण, भाले और बाण जैसे हथियार भी बनाए जाते थे और कुछ औजारों से लकड़ियाँ काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ साथ झोपड़ियाँ और औजार बनाने के लिए किया जाता था। तो इससे एक बात समझ में आती है कि वो लकड़ियों का उपयोग करते थे और साथ ही उन्हें झोपड़ियाँ बनाने भी आती थी। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे हम, ये कुछ पत्थरों के चित्र दिए गए हैं। तो पत्थर से बने ये औजार हैं, ठीक है, ये मामूली पत्थर नहीं, औजार हैं उन लोगों के। तो यहाँ क जो है ये पत्थरों से बने प्राचीनतम औजार है, यानी कि ये बहुत पुराना औजार है जो सबसे पहले वो यूज किया करते थे। फिर यहाँ पे ख के बारे में बताया गया है कि इन्हें कई हजार साल बाद बनाया गया। तो ये जो था क वाला जो था इसके कई हजार साल बाद इनको बनाया गया था। फिर ग है कि इन्हें बाद में बनाया गया, तो ग ये रहा, इसको इसके बाद बनाया गया था, क ख फिर ग। फिर घ जो है इसके बारे में क्या बात की जा रही है कि इन्हें लगभग दस हजार पहले बनाया गया था। तो अभी के दस हजार वर्ष पूर्व ऐसे जो हथियार होते थे उनके, उसको बनाया गया था। फिर है अंग, ये जो है वो गुटिका जिसको प्राकृतिक पत्थर कहते हैं वो है, मतलब इनको कुछ बनाया नहीं गया था, ये ऐसे ही प्राकृतिक थे। आगे देखेंगे और फिर यहाँ पे बात की जा रही है कि पत्थर के औजारों का उपयोग बाएँ इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए किया जाता था। तो ये जो जड़ें थी, जो जड़ें खाने के लिए वो यूज करते थे, उनको खोदने में भी इस तरह के जो पत्थर थे उनका यूज वो करते थे। और ये जो दाहिने चित्र दिया गया है इसमें जानवरों की खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए, तो वो जो जानवरों के खाल से जो अपने कपड़े बनाते थे उनको सिलने के लिए इस टाइप के पत्थर जो थे उसका वो यूज किया करते थे। आगे देखेंगे रहने की जगह निर्धारित करना। मानचित्र टू को देखो, लाल त्रिकोण वाले स्थान वे पुरास्थल है जहाँ पर आखेटक खाद्य संग्राहकों के होने के प्रमाण मिलेंगे। अब इस मैप से देखेंगे क्या कहा जा रहा है यहाँ पे? लाल त्रिकोण वाले। तो लाल त्रिकोण वाले जो पूरा स्थल है, जैसे कि भीमबेटका हो गया, फिर कुरनूल गुफाएँ हो गई, हुस्की हो गई, यहाँ पे वो जो खाद्य संग्राहक रहते थे वो पूरा स्थल है और यहाँ पे आखेटक खाद्य संग्राहक के रहने के प्रमाण मिले हैं। इसके अलावा भी और कई स्थानों पर आखेटक खाद्य संग्राहक रहा करते थे। मानचित्र में सिर्फ कुछ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किए गए हैं। और ये जो पूरा स्थल थे वो नदियों या फिर झीलों के किनारे पाए जाते थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि पूरा स्थल जो थे वो नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। आगे देखेंगे, चूँकि पत्थर के उपकरण बहुत महत्वपूर्ण थे इसलिए लोग ऐसी जगह ढूंढते थे जहाँ अच्छे पत्थर मिल सके और लोग पत्थरों से औजार बनाते थे। उन स्थलों को उद्योग स्थल कहते थे। क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है आपका कि जहाँ पे लोग पत्थरों के औजार बनाते थे उन्हें क्या कहा जाता था, तो उनको उद्योग स्थल कहते थे, या फिर ऐसे भी पूछ सकता है कि उद्योग स्थल क्या था, तो जहाँ पे लोग पत्थरों से औजार बनाते थे उनको उद्योग स्थल कहते थे। फिर आगे बात की जा रही है कि हमने इन उद्योग स्थलों के बारे में जानकारी कैसे मिलती है, तो हम कैसे जान सकते हैं? तो आमतौर पर हमें ऐसी जगहों पर पत्थर के बड़े-बड़े टुकड़े मिलते हैं और वे उपकरण भी मिलते हैं जिन्हें लोग इन स्थलों पे छोड़ गए होंगे क्योंकि वो ठीक नहीं बने होंगे। साथ ही औजार बनाने के बाद पत्थरों के टूटे फूटे टुकड़े भी इन स्थलों पर मिलते हैं। कभी-कभी लोग इन स्थलों पर कुछ समय, कुछ ज़्यादा समय तक रहा करते थे। ऐसे स्थलों को आवासीय और उद्योग स्थल कहते थे। तो ऐसे स्थान जहाँ पे वे रहते भी थे और अपने जो उनके हथियार थे वो बनाते थे, तो उनको आवासीय और उद्योग स्थल कहा जाता था। फिर यहाँ जो इम्पोर्टेंट है उसको दिया गया है, लिखा है कि भीमबेटका जो कि आधुनिक मध्य प्रदेश में स्थित है, वहाँ पे आवासीय पूरा स्थल उन्हें कहते थे जहाँ लोग रहा करते थे। इसमें गुफाओं और कंदराओं जैसे वे स्थल होते हैं जिन्हें यहाँ दर्शाया गया है। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ पे उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। ऐसी प्राकृतिक गुफाएँ विंध्य और दक्कन के पर्वतीय इलाकों में मिलती हैं जो नर्मदा नदी के पास है। तो ऐसी और गुफाएँ हैं जो कि नर्मदा नदी के पास मिलती है हमें। तो ये गुफा है, ध्यान से देखें इसे। फिर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर तुम्हें अपने निवास स्थान के बारे में बताना पड़े तो तुम इनमें से कौन सा नाम चुनोगे। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं उन्होंने, आवास, उद्योग स्थल, आवास और उद्योग स्थल और अन्य। तो हम रहने के स्थान को क्या कहेंगे, निवास स्थान को क्या कहेंगे? तो ऑब्वियसली ऑप्शन वन जो है सही होगा, आवास।
तो यहाँ पे पूरा स्थल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट दिया गया है, ऐसे बॉक्स बनाकर उन्होंने लिखा है। तो यहाँ पे लिखा गया है कि पूरा स्थल उस स्थान को कहते थे जहाँ औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिले हैं। ऐसे वस्तुओं व निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में वे उन्हें वहीं छोड़ गए। ये ज़मीन के ऊपर, अंदर, कभी-कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। इन पूरा स्थलों के बारे में आपको अगले अध्याय में बताया जाएगा। तो जब हम नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे तो उसमें इस बारे में बात की जाएगी। तो यहाँ पे पूरा स्थल किसको कहते हैं वो क्लियर हो गया हमारा कि पूरा स्थल उस स्थान को कहेंगे जहाँ पे औजार, बर्तन, इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। क्लियर होगा। कल हमने देखा था कि पांडुलिपि किसको कहते हैं, तो जो चीज़ें हाथ से लिखी जाती थी उनका कोई मुद्रण नहीं किया जाता था, वो प्रिंटिंग नहीं की जाती थी, उन चीज़ों को पांडुलिपि कहते थे। तो अभी हमने देखा पूरा स्थल किसको कहते थे। फिर आगे दिया गया है कि पाषाण औजारों का निर्माण। तो पाषाण उपकरणों को प्रायः दो तरीकों से बनाया गया था। पत्थर से पत्थर को टकराना, यानी जिस पत्थर से कोई औजार बनाना होता था उसे एक हाथ में लिया जाता था और दूसरे हाथ से एक पत्थर का हथौड़ी जैसे इस्तेमाल होता था और इस आघात करने वाले पत्थर से दूसरे पत्थर पर तब तक वो मारते थे जब तक सल्क न निकल आए, जब तक वांछित आकार वाला उपकरण उनका न बन जाए। और दूसरे तरीके को दबाव सल्क तकनीक कहते थे। ठीक है, इसमें क्रोड को एक स्थित जगह पर टिकाया जाता था और इस क्रोड पर हड्डी या फिर पत्थर रखकर उसे हथौड़ी नुमा पत्थर से सल्क निकाले जाते थे। जैसा कि कैबेज होता है, बंद गोभी, ठीक है, वैसे मान लो या फिर प्याज मान लो, उससे जैसे हम छिलके उतारते हैं ना, उस तरह से वो दबाव सल्क तकनीक का यूज करते थे, लेकिन वो पत्थरों के यूज करके या फिर हड्डियों का यूज करके वो किया करते थे। फिर आगे है बहुत ही इंपॉर्टेंट आग की खोज। तो मानचित्र टू में कुरनूल गुफा ढूंढो। तो हम मानचित्र टू में कुरनूल गुफा देखेंगे। कहाँ पे है कुरनूल गुफा? हाँ जी, तो यहाँ पे कुरनूल गुफा है। फिर क्या बात की जा रही है इसके बारे में वो देखते हैं। हम्म, तो यहाँ पे राख के अवशेष मिले हैं। तो आग की खोज जो हुई थी उसके अवशेष जो सर्वप्रथम मिले थे पुरातत्वविदों को, वो कुरनूल गुफा में मिले थे। और इसका मतलब है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि प्रकाश के लिए, मांस पकाने के लिए और खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए। फिर आगे देखेंगे, आज हम आग का उपयोग किस लिए करते हैं। तो आज के ज़माने में हम जो आग का यूज करते हैं वो किस लिए करते हैं?
तो आज जो हम आग का यूज करते हैं वो हम खाना बनाने के लिए करते हैं। और फिर यहाँ पे बात की जा रही है बदलती जलवायु के बारे में। तो लगभग 12,000 साल पहले दुनिया के जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इसके परिणाम स्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे, जिसमें हिरन, बारसिंगा, भेड़, बकरी, गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते थे। यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, स्किप करेंगे इसको। फिर है यहाँ पे कि नाम और तिथियाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं पुरातत्वविदों ने उनके बड़े-बड़े नाम रखे हैं। आरंभिक काल को वो पूरा पाषाण काल कहते थे, ठीक है। आरंभिक काल को वो क्या कहते थे? पूरा पाषाण काल। यह दो शब्द पूरा यानी कि प्राचीन और पाषाण यानी कि पत्थर से बना है। तो पूरा पाषाण क्या था और इसका अर्थ क्या था ये समझ लिया हम लोगों ने। फिर है कि यह नाम पूरा स्थलों से प्राप्त पत्थर और औजारों के महत्व को बताता है। पूरा पाषाण काल 20 लाख वर्ष पहले 12,000 साल पहले तक का दौर माना जाता है। तो 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले तक का जो समय था उसे पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं। इस काल को भी तीन भागों में विभाजित किया गया था, आरंभिक पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल या फिर और फिर उत्तर पूरा पाषाण युग या फिर काल आप कह सकते हो। फिर है कि मानव इतिहास की लगभग 99% कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई थी। तो ये जो कालक्रम था, युग था, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिले हैं उसे मेसोलिथ यानी कि मध्य पाषाण युग कहते थे। इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक का माना जाता है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे, इन्हें माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण कहा जाता था। प्रायः इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगाकर हंसिया और आरी जैसे औजार मिलते थे। साथ-साथ पूरा पाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बनाए जाते हैं। पृष्ठ तेरह पर बने चित्र को देखो, इस दौरान बनाए गए औजारों में तुम्हें क्या कोई बदलाव दिखता है? तो वो हम लोगों ने देखा कि उनमें क्या-क्या अंतर थे, क ख ग करके ऐसे नामांकित किया गया था और फिर उनके बारे में डिटेल्स दी गई थी जो हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा। फिर है कि नौ पाषाण का मतलब क्या होता होगा। हमने कुछ स्थानों के नाम देखे हैं, अगले अध्यायों में तुम्हें ऐसे अनेक नाम मिलेंगे। अक्सर हम पुराने स्थानों के लिए उन नामों का प्रयोग करते थे जो आज प्रचलित है, क्योंकि हमें ज्ञात नहीं है कि उस काल में इनके नाम क्या रहे होंगे। अब बात करेंगे शैल चित्रकला के बारे में, तो इनसे हमें क्या पता चलता है। तो जिन गुफाओं में वे लोग रहा करते थे उनमें कुछ की दीवारों पर चित्र मिले हैं। इनमें से कुछ सुंदर उदाहरण मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से मिले हैं, जिसमें जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। तो यहाँ पे एक शैल चित्र दिखाया गया है आपको।
और फिर आगे लिखा गया है कि कौन क्या करता था। हमने पढ़ा कि आरंभिक लोग शिकार तथा फल मूल का संग्रह किया करते थे। वे पत्थरों के औजारों और गुफाओं में चित्र बनाते थे। क्या हमें ऐसे कई साक्ष्य, कोई ऐसे साक्ष्य मिले हैं जिससे पता चले कि महिलाएँ शिकार करती थी या पुरुष औजार बनाते थे, या फिर महिलाएँ चित्रकारी करती थी और पुरुष फल फूल इकट्ठा करते थे? वास्तव में हमें इसका ज्ञान नहीं है, लेकिन दो बातें तो हो सकती है कि महिला और पुरुष दोनों ने मिलकर कई काम साथ में किया हो। यह भी संभव है कि कुछ तरह के काम केवल महिलाएँ करती होंगी और कुछ काम केवल पुरुष करते होंगे। इसके अलावा उपमहाद्वीप के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग परंपराएँ भी रही होंगी। अब यहाँ पे बात की जा रही है भारत में शुतुरमुर्ग। तो भारत में पूरा पाषाण युग के दौरान शुतुरमुर्ग होते थे। महाराष्ट्र के पटने नामक स्थान में शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। इनमें से कुछ छिलकों पर चित्रांकन भी मिलता है। इनके अंडों से मनके भी बनाए जाते थे। तो मनके ऐसी चीज़ों को कहते थे जिसमें कुछ सामान वो इकट्ठा करके रखते थे, ठीक है। फिर इन मनकों का उपयोग किस लिए होता था, तो ये अभी हमने बात करी कि मनकों में वो सामान रखा करते थे। फिर है कि आज हमें शुतुरमुर्ग कहाँ मिलते हैं, तो शुतुरमुर्ग जो है वो आज हमें अफ्रीका के वनों में मिल जाते हैं। तो ये भी हो गया क्लियर। फिर लिखा गया है कि हुस्मी का सूक्ष्म निरीक्षण। तो हुस्मी एक जगह थी, उसको मानचित्र टू में अभी हमने देखा। तो यहाँ पर पूरा पाषाण युग के कई पूरा स्थल मिले थे। कुछ पुरा स्थलों से अलग-अलग कार्यों में लाए जाने वाले कई प्रकार के औजार मिले थे। संभवतः आवास और उद्योग स्थल रहे होंगे। कुछ छोटे पुरा स्थलों में भी औजारों के बनाए जाने के प्रमाण मिले हैं। इनमें से कुछ पुरा स्थल झरनों के निकट थे। अधिकांश औजार चूना पत्थरों से बनाए जाते थे। तो यहाँ पे जो औजार मिले हैं हुस्नी के पास, वहाँ जो औजार थे वो अधिकांश जो थे वो चूना पत्थरों के बने थे, ठीक है। फिर है क्या तुम दूसरे प्रकार के पुरा स्थलों के नाम बता सकते हो? तो गुफा के अलावा जो पुरा स्थल थे उसमें आरंभिक कृषकों और पशुपालकों के भी पुरा स्थल मिले हैं और इसके साथ ही कुछ ऐसे पुरा स्थल भी मिले हैं जिसमें झोपड़ियाँ और घरों के निशान मिले हैं, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा। फिर अन्यत्र है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आता है तो इसको स्किप करेंगे। अब हमने इस चैप्टर को किया है तो इसके क्वेश्चन भी साथ ही चलेंगे ताकि हमारा रिवीजन हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि कल्पना करो तुम आज से बारह हजार साल पहले पत्थर की एक गुफा में रहते हो। पृष्ठ पंद्रह पे देखो, तो अभी हमने देखा उसे। तुम्हारे मामा गुफा की एक भीतरी दीवार पर चित्र बना रहे हैं और तुम उनकी सहायता करना चाहते हो। तुम रंग बनाओगे, रेखाएँ खींचोगे या फिर उसमें रंग भरोगे। तुम्हारे मामा तुम्हें कौन-कौन सी कहानी सुनाएँगे? तो हमें बस कल्पना करके बताना है। तो इसमें वो जो कहानी सुना सकते हैं वो पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजारों के संबंध में भी सुना सकते हैं।
जानवरों के शिकार से संबंधित भी सुना सकते हैं। फिर चित्रों और रंगों के संबंध में जो वो अभी कर रहे हैं उससे रिलेटेड भी वो कोई स्टोरी सुना सकते हैं। इसके साथ ही वो फसलों को उगाने के संबंध में भी वो बता सकते हैं, क्योंकि वो फसल उगाना उस टाइम के जो लोग थे वो सीख चुके थे। उपयोगी शब्द क्या देखा हमने? उपयोगी शब्द हमने देखा आखेटक खाद्य संग्राहक, जो कि शिकारी थे और खाने की वस्तुओं को इकट्ठा किया करते थे। पूरा स्थल किसको कहते थे वो देखा हमने। उद्योग स्थल जहाँ पे वो औजार बनाते थे उसको उद्योग स्थल कहते थे। आवासीय स्थल जहाँ पे वे रहते थे। पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और लघु पाषाण, ये इन तीनों कालों के बारे में भी अभी हमने देखा। फिर इसको स्किप करेंगे। कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ, तो मध्य पाषाण काल या फिर मध्य पाषाण युग जो था वो 12,000 वर्ष से 10,000 साल पहले तक का था। फिर है नवपाषाण युग, तो नवपाषाण युग का जो आरंभ हुआ था वो 10,000 साल पहले हुआ था। अब यहाँ पे दिया गया है आओ याद करें, तो क्वेश्चन करते चलते हैं। लिखा है इन वाक्यों को पूरा करो। तो यहाँ पे लिखा है कि आखेटक खाद्य संग्राहक गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि, तो वो गुफाओं में क्यों रहते थे? तो वो गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। क्लियर है। फिर ख में कहा गया है कि घास वाले मैदानों का विकास डैश साल पहले हुआ था। तो ऐसे मैदान जिनमें घास का विकास हुआ था वो कितने वर्ष पूर्व हुआ था? तो वो 12,000 वर्ष पहले हुआ था। फिर है आरंभिक लोगों ने गुफाओं की डैश पर चित्र बनाए। तो आरंभिक लोग जो थे वो गुफाओं के भीतरी दीवारें जो होती थी वहाँ पर चित्र बनाते थे। फिर घ में पूछा गया है कि हुस्नी में डैश से औजार बनाए जाते थे। तो हुस्नी एक स्थान था, अभी जस्ट हमने पढ़ा कि वहाँ पे जो लोग थे उनके जो अधिकांश औजार थे वो किस चीज़ के थे? चूना पत्थर के। तो इसमें चूना पत्थर आ जाएगा, हुस्नी में चूना पत्थर से औजार बनाए जाते थे। क्वेश्चन टू क्या है? उपमहाद्वीप के आधुनिक राजनीतिक मानचित्र को पृष्ठ 136 पर देखो, उन राज्यों को ढूंढो जहां भीमबेटका, हुस्नी, कुरनूल स्थित है। तो ये ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको स्किप करेंगे। फिर है कि आओ चर्चा करें। आखेटक खाद्य संग्राहक एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों घूमते रहते थे? उनकी यात्रा और आज की हमारी यात्रा के कारणों में क्या समानताएं और क्या भिन्नताएं हैं? तो शिकारी जो थे उनके घूमने का जो कारण था, तो अभी हमने देखा कि वो एक जगह से लगातार अगर रुकते तो भोजन की समस्या उत्पन्न हो जाती। वो वहाँ के जो फल फूल थे, जानवर थे, उनको अगर वो खा जाते तो उनको भोजन की खोज में निकलना पड़ता था और इसके कारण वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया करते थे। सेकंड रीजन ये था उनके घूमने का कि जानवरों का शिकार करने के लिए वो पीछे पीछे जाया करते थे, जानवर जहाँ जाते थे उसके पीछे वो निकल पड़ते थे। थर्ड रीजन ये था कि पेड़ पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं और इसके लिए भी वो अपना जगह चेंज किया करते थे और ऋतु परिवर्तन के हिसाब से वो जगह बदलते थे। चौथा रीजन ये था कि वो पानी की तलाश में भी इधर उधर घूमा करते थे।
फिर यहाँ पे बात की जा रही है कि आज हमारी यात्रा करने के का, कारण और फिर उसमें क्या समानताएँ थी और क्या भिन्नताएँ थी। तो आज जो हमारा यात्रा करने का कारण है वो रोजगार की तलाश है, व्यापार है, फिर रिश्तेदारों से मिलना है, फिर स्कूल और ऑफिस जाना है, संस्कृति का प्रचार प्रसार करना है। तो इन सब रीजनों से आज हम यात्राएं करते हैं। फिर आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा कि आज तुम फल काटने के लिए कौन से औजार चुनोगे और वह औजार किस चीज़ से बना होगा। तो आजकल हम लोग फल काटने के लिए चाकू यूज करते हैं जो कि बेसिकली स्टील या फिर लोहे का बना होता है, है ना, और जिसको पकड़ने के लिए लकड़ी या फिर प्लास्टिक की हैंडल बनी होती है। अब क्वेश्चन फाइव क्या है हमारा, आखेटक खाद्य संग्राहक आग का उपयोग किन किन चीज़ों के लिए क्या करते थे, क्या तुम आग का उपयोग इनमें से किसी चीज़ के लिए करोगे। तो उस टाइम में वो जो आग का यूज किया करते थे वो मांस को भूनने के लिए करते थे और फिर लाइट यानी कि प्रकाश के लिए यूज किया करते थे और फिर खतरनाक जानवर जो आते थे उसको दूर करने के लिए भी वो आग जलाया करते थे और वो जो जानवर थे वो आग के प्रकाश को देखकर भाग जाया करते थे। और आज जो हम आग का यूज करते हैं वो हम खाना बनाने के लिए करते हैं। तो एक जो रीज़न उनका जो एक कारण था आग जलाने का और एक जो हमारा कारण है वो सेम है कि वो भी खाना बनाने के लिए आग का यूज करते थे और हम भी करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने NCERT Class 6 History का सेकंड चैप्टर कंप्लीट किया। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट के थ्रू जरूर बताइए और शेयर भी जरूर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।